दादी किसी ने पूछा है कि बाप दादा आपके तन में आते हैं, तो आपको उस समें क्या फीलिंग होती है? शुरू से ही जब बाबा का आना शुरू हुआ, तो साकार बाबा के संसकार होने के बाद, हम तो वैसे ही भोग लगाने बैठे हैं, क्यूंकि हमारे ब्रह्मान परिवार का ये नियम है, कि जो भी शरी छोड़ता है उनको, तेरा दिन उसका भोग लगता है, पहले दिन ज़रूर लगता है, जब शरीर का संसकार हो जाता है, तो सभी तयार होके पहले भोग लगाते हैं, रोज भी क्लास में कुछ नकुछ हो तेरा दिन उसके प्रत भोग रखते हैं, थोरा साही, जो उसा आत्मा को स्विकार करते हैं, तो बाबा के संस्कार के बाद हम भोग लगाने के लिए बैटी थी लेकिन बाबा को आना है ये मुझे भी पता नहीं था और बाबा का पाइट चलना है ये भी पता नहीं था जैसे कोष्चन सबी के थे क्योंकि अचानक बाबा का हुआ था तो सबके मन में ये कुश्चन थे, तो बाबा अवियक्ट हो गया, तो सिंटर कैसे चलेंगे, मौली कैसे मिलेंगी, और डिरेशन कौन देंगा, ये सबके कुश्चन थे, हमारे भी कुश्चन थे, लेकिन जब बोग लगाने बैठे थे, तो अचानक उसी दिन बाबा आया था यह जो पार्ट हमारा शुरू हुआ उसी दिन बाबा अचानक आया था और उसी दिन ही मैं समझती हूं सारे कोईशन्स का उतर दिया था तो सभी के मन में जो दुबदाएं थी न क्या होंगा क्या होंगा कैसे होंगा तो वो बाबा ने सभी उतर देने थे क्योंको बच्चों की कोईशन्स चलेंगे तो थे तो ऐसे ही न क्या क्यों इसलिए बाबा ने फोरण ही स्टाप करने के लिए आये थे तो पहले दिन से हमें ये अन्वव है कि जिसतना समय बाबा हमारे बाड़ी में शरीर में आते है यूज करते है हमारी बाड़ी उतना समय मेरे को कुछ पता नहीं होता है आत्मा तो मेरी यहां ही होती है शरीर में क्योंकि आत्मा अगर चार-चार गंटा निकल जाए तो परवेश होना मुश्किल है इसलिए होती तो आत्मा हमारी इसी शरीर में ही है लेकिन हमारा कंशिसनेस मैं गुलजार हूँ ये कंशिसनेस जो है वो मर्ज होती है जैसे रेडियो होता है ना रेडियो में यह टी वी में आप जो भी आपको या कहते है इसको टी वी में क्या करते हैं झाल रहा उसका आपको आवाज आएंगा बाकी चल तो सभी चैनल रही है ना उस समय ऐसे नहीं बंद होते है लेकन स्विच हमारा बंद होता है इसी लिए चैनल चलते हुए जिसका हम स्विच खोलते है वो ही हमको सुनाई देता है देखने में आता है इसी रीती से हमारे को बाबा जो सबा में होता है, मिलते है, आते है, जो भी होता है, इसका कांशसने से हमारा बंद होता है लेकिन मेरी क्या स्टेज होती है इतना समय मैं अपने को बिलकुल ऐसी मीठी साइलेंस में अन्बव करती हूँ, बहुत अच्छा अन्बव होता है उतना समय एकदम जैसे डेड़ साइलेंस नहीं, स्वीच साइलेंस एकदम, जैसे बाबा के लव में लीन हूँ या बीजरूप हूँ, वो भी कुछ नहीं होता है लेकिन एकदम स्वीच साइलेंस के स्टेज में जैसे मैं मगन रहती हूँ, इसलिए मुझे लोट के आने में थकावट नहीं लगती है, क्योंकि मैं तो बहुत अच्छी स्टेज से लोटती हूँ, तो स्वीच साइलेंस के स्टेज से लोटने के कारण मेरे को थकावट भी नहीं होती, और जो यहां चलता है, वो कुछ दिखाई नहीं देता, सुनाई नहीं देता, लेकिन कोईच्छन दूसरे कोई करती है, तो आपको यह नहीं आता, तो मैं भी सुनती तो अच्छा है, ल इतना ही अच्छा है, जितना मैं सुनूँ, और सेवा होती है मेरे शरीर द्वारा, उसकी खुशी और दुआएं जो है, उसमें मैं संतुष्टू, मुझे कोईच्चन नहीं उठता है, मैं समझती हूँ, आप समझ गए होंगे अनुभाव दादी का कैसे बाबा आते हैं,